प्यार गुनाह नहीं होता, लेकिन कब और किससे करना है ये जरूर सोचना चाहिए। और अपने से ज़्यादा उम्र के महिला के साथ प्यार करना कितना महंगा पड़ा विजय को, और किन-किन रास्तों से, किन-किन जगहों से गुजरना पड़ा, कैसे-कैसे मुश्किलों से गुजरना पड़ा, ये कभी विजय ने सोचा नहीं था। विजय एक नादान लड़का, कम उम्र का लड़का, जिसे ये भी नहीं पता था कि प्यार होता क्या है, और उससे प्यार हो, उसे यूज किया गया, अपने स्वार्थ के लिए उसे यूज किया गया, और उसके ऊपर ही एफआईआर, आखिर क्यों? अधेड़ उम्र की महिला उससे संबंध बनाती है और उससे शादी करने के लिए दबाव भी बनाती है। शादी नहीं करने के बाद उसके ऊपर एफआईआर करने जाती है। वो तो शुक्र है गांव के लोगों का, जिन लोगों ने बीच में आके उस औरत को समझाया, पुलिस और एसपी को सारी कहानी बताई, जिससे विजय बाल बाल बचा। अगर थोड़ी सी समझदारी गांव के लोग नहीं दिखाते तो विजय हिरासत में होता और सजा काट रहा होता। नमस्कार, मैं हूं विजेंद्र सिंह और आप देख रहे हैं न्यूज़ सच तक। आज की कहानी कुछ ऐसी ही है। एक 21 वर्ष के लड़के की कहानी है जो नौकरी के तलाश में मध्य प्रदेश जाता है। जी हाँ, मध्य प्रदेश का एक जिला है अंबिकापुर, जहां की एक महिला महालक्ष्मी मित्तल, जो कि 46 वर्ष की हैं, और उनकी एक छोटी सी स्टील की फैक्ट्री है जो बहुत अच्छे तरीके से चल रही है और सब कुछ वर्कर लोग उसमें काम भी कर रहे हैं, काम भी अच्छा चल रहा है, सब कुछ अच्छा चल रहा था। लेकिन 2016 में, वर्ष 2016 में एक लड़का जो कम पढ़ा लिखा होता है, विजय कुमार, जिसकी उम्र मात्र 21 वर्ष, वो नौकरी के तलाश में सूरजनगर, सूरजपुर आता है, अंबिकापुर जिले के सूरज, सूरजपुर में आता है। विजय एमपी के मध्य प्रदेश का एक जिला है रायसेन, वहाँ की एक जगह है किशनपुर, किशनपुर गांव का निवासी है। नौकरी की तलाश में अंबिकापुर सूरज, अंबिकापुर में सूरजपुर जाके अप्लाई करता है, इसी फैक्ट्री में अप्लाई करता है जिसकी मा-, मालकिन महालक्ष्मी मित्तल हैं। लेकिन जिस वक्त वो अपने इंटरव्यू के लिए पहुंचा था, उसे जब कॉल आता है इंटरव्यू के लिए, वो इंटरव्यू देने के लिए पहुंचता है और वहां पहुंचने के बाद वो मालकिन के सामने जैसे जाके खड़ा होता है, अभी उन दोनों में कुछ बात हो पाती तब तक महालक्ष्मी मित्तल के पास एक कॉल आती है और कॉल को सुनने के बाद महालक्ष्मी मित्तल बहुत खुश हो जाती हैं, क्योंकि इनको लाखों का फायदा हुआ होता है और ये लाखों का फायदा इनको इतनी खुशी दे जाता है कि इन्होंने सब कुछ सोचना समझना बंद कर दिया होता है और सामने विजय खड़ा होता है। विजय से सारे कुछ सारे बहुत कम ही सवाल किए जाते हैं और इसे नौकरी पर रख लिया जाता है।
सब कुछ अच्छा चल रहा है, बहुत अच्छा खासा फायदा कंपनी में जा रहा होता है, लेकिन महालक्ष्मी मित्तल के कहीं ना कहीं दिमाग में ये बात आती है कि ये शायद इस लड़के के आने की वजह से ही है, विजय के आने की वजह से ही ये फायदा फायदा हो रहा है मुझे, और इसी फायदे के चक्कर में विजय को उन्होंने नौकरी दे दिया, नौकरी दे देती हैं। और नौकरी देने के बाद विजय के साथ काफ़ी घुल मिल जाती हैं और विजय को बहुत अपने क्लोज मानने लगती हैं और उन्हें लगता है कि विजय के वजह से ही आज मेरी फैक्ट्री डे बाय डे तरक्की कर रही है। और इसी तरक्की को देखते हुए वो एक पार्टी रखती हैं, जिस पार्टी में आसपास के जितने भी बड़े बिजनेसमैन होते हैं सबको इनवाइट किया जाता है। और वो पार्टी कुछ ऐसी होती है जिसमें जिसे जो चाहिए उस हिसाब से वो खा पी सकता है। खुशी के मारे महालक्ष्मी मित्तल इतनी पागल हो जाती हैं कि उनको पता भी नहीं चलता कि ड्रिंक करते हुए वो कितना ज़्यादा ड्रिंक कर लेती हैं। और ड्रिंक के बाद वो उनके पैर लड़खड़ाने लगते हैं, तब विजय को अपने साथ बुलाती हैं और अपने घर तक ड्रॉप करने को बोलती हैं। विजय भी नौकर, मालकिन की बात कैसे काटे, मालकिन की बात को सुनते हुए विजय उनके साथ उनके घर तक जाता है। घर तक जाने के बाद मालकिन उसे अपनी हालत को देखते हुए कहती हैं, विजय तुम यहीं रुक जाओ, तुम कल चले जाना। और दोनों एक ही साथ बैठ के बात कर रहे होते हैं। तो इसी बीच मालकिन अपने कपड़े बदलने के लिए जाती हैं, जो खुद कपड़ा बदल नहीं पाती, विजय की मदद से कपड़ा भी बदला जाता है। लेकिन इसी हालत में इन दोनों के बीच में एक ऐसा अट्रैक्शन होता है, एक ऐसा प्रभाव पड़ता है जिससे मालकिन और विजय दोनों हम बिस्तर हो जाते हैं। दोनों के बीच में संबंध बनता है और संबंध बनने के बाद विजय अगले दिन बहुत परेशान रहता है। विजय को कुछ समझ नहीं आता है। मालकिन को यह बात समझ में आ जाती है कि विजय कहीं ना कहीं परेशान है। तो विजय से बात करने के लिए उसके पास जाती है, विजय को समझाती है कि विजय जो कुछ भी हुआ उसे तुम भूल जाओ, अगर तुम्हें पैसे चाहिए तो मैं तुम्हें पैसा देती हूँ। और ये सारी बातें समझा के विजय को किसी तरीके से मनाया जाता है और ये सिलसिला चलना शुरू हो जाता है। विजय धीरे धीरे मालकिन के आगोश में चला जाता है, मालकिन के बातों में आ जाता है और डे बाय डे दोनों एक दूसरे के साथ संबंध बनाते हैं। और संबंध बनाने के बाद लॉकडाउन के समय 20 जून 2000, 20 अगस्त 2020, इस यही वो टाइम है जिस टाइम विजय अपने, जब उसे याद आता है लॉकडाउन लगने के बाद, जब उसे याद आता है कि मेरा भी परिवार है, मेरे भी घर वाले हैं, वो अपने घर जाने के लिए कोई बहाना बना के मालकिन से छुट्टी लेके चला जाता है। कुछ दिन बीतने के बाद जब विजय वापस नहीं आता है तो यहाँ मालकिन की बेचैनी, मालकिन की जो तलब है उसे बेचैन करती है और वो विजय को फ़ोन लगाती है। लेकिन विजय अपने घर जाने के बाद अपना नंबर बदल चुका होता है, क्योंकि विजय को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता कि मैं 21 साल का और मैडम 46 साल की, और हमारे बीच में संबंध बन रहा है, ये विजय को पसंद नहीं था। लेकिन पैसों की वजह से वो बेचारा करे तो क्या करे, गरीब लाचार बेचारा लाचार मजबूर आदमी पैसों के चक्कर में मालकिन के साथ संबंध बनाता था। कुछ दिन गुजरने के बाद जब विजय से बात नहीं होती है तो मालकिन की तलब इस कदर होती है कि वो 700 किलोमीटर छत्तीसगढ़ से 700 किलोमीटर किशनपुर पहुंच जाती हैं विजय के गांव। पूछते पाछते वहां जब पहुंचती हैं तो वहां विजय अपनी सारी कहानी अपने आसपास के लोगों को बता चुका होता है। जैसे उसे पता चलता है कि मालकिन आ गई तो गांव वाले समझाते हैं कि तू यहाँ से भाग जा। विजय छत कूद के भाग जाता है। मैडम उसके घर में बैठी रहती हैं। एक दिन दो दिन तक गुजर जाता है। घर वाले पूछते हैं, मैडम कुछ बताती नहीं है। बाद में जब विजय नहीं आता है तो घर वालों पे दबाव डालती हैं कि विजय को बुलाओ। विजय के नहीं आने की वजह से मैडम से जब सारे सवाल किए जाते हैं तब मैडम बताती हैं कि मेरे और उसके बीच में संबंध है और विजय मेरे साथ शादी पति और पत्नी की तरह रह रहा था। घर वालों को कुछ समझ नहीं आता है कि ये क्या हो रहा है। काफ़ी देर बात विचार करने के बाद घर वालों को ये समझ में आया कि मैडम को यहाँ से भगा देना चाहिए, कि ये कैसे होगा कि माँ बेटे के रिश्ते जहाँ रिश्ता जहाँ होना चाहिए वहाँ पति पत्नी का रिश्ता कैसे हो सकता है। विजय 25 साल का हुआ और आप 50 साल की हो गई, दोनों के बीच में कैसे संबंध बन सकता है, दोनों पति पत्नी कैसे हो सकते हैं। मालकिन बहुत जोर शोर से कहती है कि नहीं, हम दोनों के बीच में संबंध है और मैं इसे विजय को लेके जाके रहूंगी। फिर घर वाले गुस्सा होते हैं और मालकिन को घर से निकाल देते हैं। मालकिन थाने पहुंचती है। थाने जाने के बाद वहां सारी कहानी बताती है। पुलिस वाले भी स्तब्ध हो जाते हैं कि ये कैसे हुआ, ये कैसे हो सकता है। आप 50 साल की और वो 25 साल का लड़का, दोनों के बीच में काफ़ी डिफरेंस है। दोनों पति पत्नी कैसे हो सकते हैं और विजय से आप शादी कैसे कर सकती हैं। एफआईआर करने से मना करते हैं, एफआईआर नहीं लिखा जाता, जिस वजह से मालकिन पैसे वाली है वो सीधा फोन करती है एसपी को। एसपी के माध्यम से पुलिस वालों पे दबाव आता है और एफआईआर लिखा जाता है। लेकिन काफ़ी मशक्क़त के बाद गांव वाले इस बीच में आते हैं। गांव वाले बीच में आने के बाद सबको समझाते हैं, पुलिस को समझाते हैं, मैडम को समझाते हैं, महालक्ष्मी मित्तल को समझाते हैं कि आप दोनों के बीच का जो डिफरेंस है ये कभी दुनिया स्वीकार नहीं करेगी और ये बिल्कुल भी ठीक नहीं है। आपकी जो बेचैनी है ये बिल्कुल गलत है। आप विजय को भूल जाइए और विजय को माफ़ कर दीजिए। गांव वाले के समझाने के बाद मैडम समझ जाती है, मैडम वापस चली जाती है। पुलिस भी एफआईआर के माध्यम से एफआईआर को वहाँ ख़त्म कर देती है, मैडम अपना एफआईआर वापस ले लेती है। लेकिन गांव वाले अगर बीच में नहीं आते तो विजय की ज़िंदगी ज़रूर ख़राब हो जाती। इसलिए प्यार करने से पहले कभी भी अगर आप किसी से प्यार करें तो इस चीज़ का जरूर ज़रूर ध्यान रखें कि हम उम्र होना चाहिए। प्यार गुनाह गुनाह नहीं है, लेकिन किससे किया है ये तय करना बहुत ज़रूरी है। अगर अपने से ज़्यादा उम्र के व्यक्ति से आप प्यार करते हैं तो वह कहीं ना कहीं उसका अंजाम बहुत ख़राब होता है। इस कहानी के माध्यम से मैं लोगों को यही समझाना चाहता हूँ कि प्यार करना गुनाह नहीं है, लेकिन प्यार करने से पहले सोच समझ लें। अगर गांव वाले बीच में नहीं आते तो क्या होता, गांव वाले अगर सपोर्ट में नहीं आते तो क्या होता।
प्यार का अंजाम, अपने से ज़्यादा उम्र के व्यक्ति के साथ प्यार करने का अंजाम कुछ ऐसा ही होता है। प्यार घर से शुरू होता है और थाने तक पहुंच जाता है। इसलिए सचेत रहें, सावधान रहें और सतर्क रहें। हमारे कुछ मित्र हैं जो हमें कंटिन्यू कमेंट्स वगैरह करके हमें बताते हैं। मैं आज उन सबका नाम आप सबके बीच में बताने वाला हूं। उन सबका बहुत सहयोग है हमारे साथ, क्योंकि वो हमारे वीडियो को देखते हैं, लाइक करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं और कमेंट करते हैं। आप भी हमारे वीडियो को लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब जरूर करें। राजू बिहारी ऑफिशियल हमारे भाई जिन्होंने हमें सपोर्ट किया है, भारत माँ क्रिएटर हैं धर्मेंद्र राय जी हैं, रीतिमा राज जी हैं, सुबोध कुमार, इन सबको तहे दिल से धन्यवाद। और आप सब ऐसे ही अपना प्यार आशीर्वाद बनाए रखें। वीडियो पर कमेंट वगैरह लाइक कमेंट लाइक करते रहें। धन्यवाद।